दिल दहल जाता है परिवार का दुख देख के, जिस पैमाने पे ये दुर्घटना हुई है। कड़े से कड़े निंदा जितनी करी जाए उतनी कम है प्रशासन के प्रति। शुरू से लेके अंत तक जो भी इसमें जिम्मेदार है, उसको कड़ी सी कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। आप ये देखिए कि गजेटेड छुट्टी के दिन क्यों बस चल रही थी। उसके अलावा फिटनेस बस की नहीं थी, उसको वो सर्टिफाइड नहीं थी, उसकी योग्यता नहीं थी चलने की, वो क्यों चल रही थी। सुबह के समय जो माँ बाप हैं उन्होंने पाया गया कि ड्राइवर नशे में धुत था और चाबी निकाली गई बस की, तभी भी प्रिंसिपल को बताया गया, तभी भी उस बस को चलाना इन लोगों ने फिर भी चलाया और फिर जाके यह हादसा हुआ। जब यह हादसा होता है, जो बच्चे ऑन the spot जिनकी मौत हो गई वो तो बेचारे उसी वक्त चले गए। उसके बाद जो घायल बच्चे थे, अस्पताल जाने के लिए एम्बुलेंस इस क्षेत्र में नहीं थी। बगल के क्षेत्र में एम्बुलेंस आई, एम्बुलेंस उस एम्बुलेंस में भी ऑक्सीजन नहीं था। हॉस्पिटल में पहुँचे तो डॉक्टर्स मौजूद नहीं थे, ऑक्सीजन नहीं थी। तो आप देख सकते हैं कि तमाम कोई व्यवस्था नाम की चीज़ ही नहीं है। और प्रशासन क्या जवाब देगा लोगों को, उन परिवारों को, उन माँ-बाप को जिन्होंने अपने बच्चे खोए हैं। तो इसमें तो जितना इनकी निंदा करी जाए उतना कम है।
मैम क्या लगता है शिक्षा मंत्री गजटेड हॉलीडे के दिन स्कूल खुले थे, शिक्षा मंत्री को भी देखना चाहिए था, यहाँ के डीओ को भी देखना चाहिए था कि किस तरह से।
बिल्कुल, ये आप और मैं तो नहीं देख सकते ना। जो जिम्मेदार लोग हैं, चाहे शिक्षा मंत्री हों, चाहे अधिकारी हों, चाहे ऊपर तक जो शासक हैं, उनकी जिम्मेदारी पड़ती है ना। यहाँ पे मिली भगत जब चल रही है और सालों साल चले जा रही है, तो आप जिस गांव में आज आप खड़े हुए हैं, यहाँ पे दस साल पहले कांग्रेस के राज में वाटर वर्क्स बनवाया था। दस साल हो गए हैं, ये गांव वाले बता रहे हैं कि उनको पानी नहीं मिला, कनेक्शन नहीं हुआ। तो प्रशासन कर क्या रहा है नागरिकों के प्रति? अगर आप जो मूलभूत सुविधाएं नहीं दे सकते, आप आपका अस्पताल में कोई सुविधा नहीं है, तो प्रशासन क्या जवाब देगा? मेरे को तो जितना कम सज़ा मिले उतनी कम है इन लोगों को, क्योंकि जैसे ये अभी कैप्टन साहब ने सही कहा कि ये एक जान पूछ के जानी गई उस तरीके से, इस तरीके से लापरवाही करी गई कि ये एक हत्या के रूप में ये बात आके सामने लोगों के सामने खड़ी होएगी कि ये हत्या इन्होंने करी है।